दोस्तों नमस्ते, आप सबका मेरा चैनल पे फिर से स्वागत है। फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में जिनकी रीडिंग अब करने वाला हूँ वो आप आज मैं शुरू कर रहा फिर से कर रहा हूँ। ये दूसरा पार्ट है और ये शायद फाइनल पार्ट हो। को, कोशिश करूँगा एक और वीडियो निकालने के, लेकिन शायद हो ना पाए, तो इसको ही फाइनल पार्ट समझ के रीडिंग समझ लीजिएगा। और अगर आपकी सिलेक्शन नहीं हुई है तो प्लीज़ उसको रिपीट लिख के भेज दीजिए और फ्रेश स्क्रीनशॉट भेज दीजिए। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो चैनल का फ्रेश स्क्रीनशॉट और रिपीट लिख के मुझे फिर से भेज दीजिए, मैं नेक्स्ट राउंड में आपकी सिलेक्शन करने की कोशिश करूंगा। अगर बाई चांस मेरी मौका मिला तो मैं एक रीडिंग करूंगा, लेकिन उसको आप इग्नोरेंस पे रखें। जैसे लास्ट टाइम मैंने मौका मिला था तो मैं कर दिया था, लेकिन इस बार शायद मुझे मौका मिले ना मिले मैं गारंटी नहीं लेता, तो प्लीज़ आप लोग देख के अपना कर लीजिएगा। अगर आपको रिपीट फिर से फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग पे करवाना है तो टाइमिंग हो, अगर आप, आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको बोलूँगा जी कि एक ऑफिशियल टाइम पे आप व्हाट्सएप ड्रॉप कर सकते हैं। आप व्हाट्सएप ड्रॉप करिए, क्योंकि अगर आप फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवाना चाहते हैं तो मैं सिर्फ व्हाट्सएप ही इंटरटेन करता हूँ, कॉल पे इंटरटेन नहीं करता। तो व्हाट्सएप मैसेज ड्रॉप कर दीजिए, मैं sufficient amount amount of details आपको दे देता हूँ। आप व्हाट्सएप पे चैट करते हैं तो मैं सफिशिएंट अमाउंट ऑफ डिटेल्स दे देता हूँ, और ये सारी जो कुंडलियाँ होती हैं वो व्हाट्सएप के थ्रू ही आती हैं। तो आप व्हाट्सएप ड्रॉप करिए, एक टाइमिंग पे करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि अगर आप और टाइम्स में मुझे व्हाट्सएप ड्रॉप करते हैं या कॉल करते हैं तो मैं आपको एंटरटेन नहीं कर पाता। चाहे वो पर्सनल रीडिंग के लिए कॉल तो मत ही कीजिए, व्हाट्सएप करिए, क्योंकि कॉल मैं सिर्फ पर्सनल रीडिंग के लिए एंटरटेन करता हूँ, वो भी आ, सब एक रीज़नेबल आवर में। और उसके बाद अगर होता है तो मैं हार्डली एंटरटेन करता हूँ। मैं अपने पर्सनल रीज़न की वजह से ये नंबर ओपन रखता हूँ, क्योंकि मेरे कुछ और भी रीजंस हैं उसलिए ओपन रखता हूँ। तो कभी कभी आप लोग कॉल करते हैं तो वो प्रॉब्लम हो जाता है, तो व्हाट्सएप पे कॉल करिए, और टाइम्स पे आप कॉल ना ही करें तो बेहतर रहेगा, मेरे लिए आसानी होगी। बहरहाल रीडिंग कर लेते हैं, इतना ज़्यादा आगे नहीं बढ़ते हैं। पहली रीडिंग जो हो रही है वो अनुराग जी की। अनुराग जी, आपका लास्ट मोबाइल नंबर जो है डबल फोर थ्री फोर है। आपकी रीडिंग ये मैं कर रहा हूँ आज। आपके दो सवाल हैं, फाइनेंशियल बेटरमेंट कहाँ से होगी, जॉब से होगी या बिजनेस से होगी? तो अनुराग जी आ, दूसरा सवाल ये है जी कि कौन सा स्टोन पहनूँ, कौन से स्टोन की कॉम्बिनेशन अच्छी रहेगी। हम्म तो अनुराग जी, आपकी कुंडली मैंने देखी है, आपकी एज अभी थर्टी सिक्स प्लस हो चुकी है मेरे हिसाब से। तो थर्टी सिक्स प्लस एज के हिसाब से अनुराग जी अगर देखा जाए तो यहाँ पे आ, आपके लिए वैसे तो देखा जाए जॉब से बेटर बिजनेस दिखता है, लेकिन जॉब बुरा नहीं है, लेकिन बिजनेस बेटर दिखता है। उसका रीज़न मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। आपका लगन जो है लियो है, लियो मतलब सूर्य इसके लग्नेश है और सूर्य लगन में ही बैठे हुए हैं, तो ये अच्छा है। इसके साथ में सूर्य के साथ पंचम जो लगन में जो लियो है आपके, उसमें मंगल भी बैठे हैं, बुध भी बैठे हैं और शुक्र भी बैठे हैं। अगर किसी ने आपको जॉब के लिए बोला है वो इसलिए का, इस कारण बोला है जी कि शुक्र आपके लगन में बैठे हैं और एक यही एकलौता कारक है जी कि कारण है जी कि आपका आप अगर जॉब में जाते हैं तो आपके लिए एक यही स्ट्रॉन्ग प्लेनेट बैठे हुए हैं। लेकिन अगर आप सन और मंगल को देखें तो यहाँ पे अगर अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब अभी तक नहीं लगी है तो आगे अगर पहले लगी हो जाती तो मैं ये मान लेता जो कि मैं ये बोलता ज़रूर, आपकी एज अगर कम होती तो मैं ज़रूर बोलता जी कि आप जॉब के लिए भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि आपके सूर्य आपके लगन में बैठे हैं, मंगल आपके भाग्य शो के लगन में बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी ऑथोरेटिव जॉब की पर्सनैलिटी बनती है। लेकिन अगर ये नहीं हुई है तो ये बोल सकता हूँ कि अभी बुध मून का अभी आपका एज जो है वो एटी मतलब थर्टी सिक्स प्लस है, तो मोस्टली गवर्नमेंट जॉब्स की सारी अपॉर्चुनिटीज़ निकल जाती हैं। हाँ, अगर आप एडवोकेट हैं या लॉयर हैं या आप ऐसे प्रोफेशन में हैं जिसमें डिले जॉब मिलती है तो उसमें ज़रूर आप कोशिश कर सकते हैं, अभी भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी अगर आप मुझसे पूछे तो मैं आपके बिजनेस सेक्टर को लेके एक क्लियर बात बोल दूं। शनि आपके चौथे स्थान में बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे प्रॉपर्टी आप चौथे स्थान में शनि मंगल के घर में बैठे खुश नहीं बैठे, लेकिन शनि चौथे स्थान में बैठे हैं और सातवें घर के मालिक के केंद्र में बैठे हुए हैं। इस कारण मैं ये बोलूँगा जी कि प्रॉपर्टी आपके जीवन में आप शायद बहुत बेचें या खरीदें, या आप गाड़ी गाड़ी प्रॉपर्टी जो भी कन्वीनियंस की चीज़ है उसका आपके जीवन में काफ़ी लेन देन होगा। तो इसको अगर आप बिजनेस बना लें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। अगर आप कोशिश करें तो इसमें आप बेहतर प्रॉफिट कमा सकते हैं। यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी से रिलेटेड अगर आप बिजनेस करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर आप देखें आपका टाइम पीरियड, देखिए अगर आपका टाइम पीरियड देखा जाए तो मून का आपका महादशा चल रही है और उसके अंदर अभी शुक्र की अंतर्दशा चल रही है। मून कहीं ना कहीं आपको अब यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके बर्थ प्लेस से अगर आप दूर कहीं पे कोई एजुकेशन रिलेटेड काम, क्योंकि गुरु भी आपके भाग्य स्थान पे बैठे हैं और गुरु आपके पाँच पाँच मतलब एजुकेशन के मालिक हो गए और एट्थ हाउस के मालिक हो गए, सडन गेट के मालिक हो गए, नाइन्थ हाउस में बैठे हैं, भाग्य के स्थान में बैठे हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप अपने बर्थ प्लेस से दूर या अपने कहीं पे भी अगर आप टीचिंग रिलेटेड कुछ काम करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर आप कोई भी काम करते हैं अथॉरिटी में भी, अगर आप कोई एजुकेशन बिजनेस या कोई भी काम करते हैं जिसमें आप टीचिंग, ये ऐसा नहीं है कि टीचिंग मतलब किसी कॉलेज या स्कूल में जाके टीचिंग होती है। देखिए शुक्र है आपके मालिक है तो हो सकता है आप जिम टीचर हो सकते हैं, आप जिम, आपकी खुद की जिम हो, आप जिम के टीचर हो, या आप एक ब्यूटी पार्लर या ब्यूटी, ब्यूटी रिलेटेड कोई भी चीज़ हो उसकी में आप अगर एक कोचिंग टीचिंग टीचर बन सकते हैं, देखिए आप ब्यूटी रिलेटेड कुछ टिप्स दें या कुछ दें। हालांकि मुझे नहीं पता जी कि आप इस फील्ड में है कि नहीं है, क्योंकि आपके कई सारे प्लैनेट स्ट्रॉन्ग है, लेकिन आप ऐसी चीज़ें कर सकते हैं क्योंकि मून आपके पंचम स्थान में बैठा है तो कहीं ना कहीं आपके अंदर एक इमोशनल फीलिंग होगी। टीचिंग, आपकी एजुकेशन कहीं इमोशनल रिलेटेड हो सकती है, आप वेलफेयर के रिलेटेड हो सकती है, तो उस चीज़ को अगर आप इन्हांस करें तो अच्छा रहेगा। बहरहाल यहाँ पे मंगल सूर्य अगर आपकी अथॉरिटी पर्सनैलिटी को नहीं दर्शा कर नहीं पा रहा है, किसी अथॉरिटी जॉब में नहीं दे पा रहा है, जैसे गवर्नमेंट जॉब हो गई या कोई भी जॉब हो गई, तो मैं आपको ये एडवाइजरी दूंगा जी कि इस मंगल और सूर्य को और शनि को मिला के आप एक बिजनेस शुरू खड़ा करिए जिसमें आप, और शुक्र भी इसमें अच्छा कर सकता है, तो ऐसा एक बिजनेस शुरू करिए ताकि आपको बेनिफिट मिले। कोई सी भी बिजनेस कर सकते हैं, जिम, ब्यूटी पार्लर, प्रॉपर्टी और इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड कोई भी आप काम कर सकते हैं, स्पोर्ट्स रिलेटेड आप बिजनेस कर सकते हैं, तो आप कर सकते हैं। मेरी नज़र में ये बेहतर रहेगा अगर आप करते हैं तो, बाकी आपकी मर्जी है, आपके दोनों जगह पे स्ट्रांग है। आप अगर एक करियर परस्यू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, आप दोनों करना चाहते हैं दोनों भी परस्यू कर सकते हैं, ये आपके ऊपर टोटल चॉइस है। अब बात ये आ जाती है जी कि आपके स्टोन कॉम्बिनेशन कैसा रहेगा। देखिए सूर्य के लिए तो आपने शायद पत्थर पहन ही रखा है और आपने मंगल के लिए भी शायद पत्थर पहन रखा है, रूबी और मोंगा शायद आपने मंगल और सूर्य के लिए पहन रखा है। तो आप इसके साथ पूछना चाहते हैं, आपने जरकन बोला था, शुक्र का आपने पत्थर पहना रखा पहन रखा है। देखिए मैं जरकन पहनने के लिए आपको एडवाइजरी नहीं दूंगा, अभी शुक्र की अंतर्दशा ज़रूर चल रही है, बट मैं जरकन पहनने के लिए आपको एडवाइजरी नहीं दूंगा, क्योंकि यहाँ पे दसवें और तीसरे घर का मालिक होकर शुक्र पहले स्थान पे बैठा है। लगन में बैठा हुआ प्लैनेट कभी बैड इफेक्ट नहीं देता, मानता हूँ, लेकिन यहाँ पे शुक्र को अच्छे घर नहीं मिले हैं, इस कारणवश मैं आपको शुक्र का पत्थर पहनने के लिए एडवाइजरी नहीं दूंगा जब आपके पास दूसरे अच्छे प्लैनेट बैठे हुए हैं तो। अगर कोई और प्लैनेट नहीं बैठा हुआ होता तो शायद मैं आपको एडवाइजरी देता, बट अभी मैं नहीं दूंगा। तो शुक्र का आप पत्थर ना पहने। वैसे तो आप अपनी हथेली में ज़्यादा से ज़्यादा अपने हाथों में तीन, ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन पत्थर ही पहने, उससे ज़्यादा ना पहने। तो ये आपके ऊपर चॉइस होगा जी कि आप क्या पहनना चाहते हैं। मैं तो एडवाइजरी दूंगा जी कि रूबी ही पहन के रखिए और उसके साथ पन्ना पहनने की कोशिश करिए, क्योंकि पन्ना जो है यहाँ पे आपके लिए बेहतर है, क्योंकि शुक्र सॉरी माफ़ कीजिएगा, बुध आपके बुध भी आपके लगन में बैठे हैं। अगर शुक्र और बुध को कंपेयर किया जाए तो शुक्र यहाँ पे, बुध यहाँ पे आयुष के मालिक होके बैठे हैं और धनेश के मालिक होके बैठे हैं। तो यहाँ पे वैसे तो बुध भी खास अच्छा प्रोडक्टिविटी यहाँ पे मारक बन के बैठे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे अगर आपको पैसे की ज़रूरत है तो बुध यहाँ पे अच्छा कॉम्बिनेशन देगा। लेकिन अगर यहाँ पे बेस्ट कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो आपको गुरु का पत्थर पहनना चाहिए, क्योंकि गुरु यहाँ पे पंचम स्थान के मालिक है और अष्टम स्थान के मालिक है और नवम स्थान में बैठे हैं। तो गुरु का अगर आप पत्थर पहनेंगे तो ये आपके लिए बेहतर रिजल्ट, जैसे कि मैंने कहा गुरु का अगर आप पत्थर पहनेंगे तो बेहतर रिजल्ट देगा। तो आप मूंगा पहन सॉरी गुरु का पत्थर पोखराज पहन सकते हैं, आप पोखराज पहन लीजिए। मंगल को स्ट्रॉन्ग, अगर मंगल आप देखा जाए तो यहाँ पे मंगल भाग्येश का मालिक है, बिल्कुल आप मूंगा पहन के रखिए और रूबी पहन लीजिए। तो मैं यही बोलूँगा जी कि अपने जो ये तीन प्लैनेट्स हैं, गुरु, मंगल और सूर्य, इन तीन प्लैनेट्स को स्ट्रॉन्ग करिए। शुक्र के पत्थर के बजाय अगर आप बुध के पत्थर को पहनते हैं, बाकी मैं ये बोलूँगा जी कि शुक्र और बुध के पत्थर ना ही पहने, क्योंकि आपके लगन में ये दोनों प्लैनेट कारक नहीं है, अच्छे नहीं हैं। तो ये सिर्फ टेम्पररी बेनिफिट्स के लिए अगर आप पहनना चाहें तो पहनिए। मैं उल्टा ये बोलूँगा जी कि शुक्र की और बुध की आप ज़रूर कुछ वेलफेयर उपाय करिए। पत्थर के बिना जो उपाय होते हैं, जो सॉल्यूशन होते हैं, जो आप पूजा वगैरह करते हैं, दान वगैरह करते हैं, वैसा काम करिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। शनि का भी कुछ उपाय करिए, क्योंकि यहाँ पे आपका शनि भी मंगल के स्थान में बैठा है, तो शनि यहाँ पे मंगल के स्थान में बैठ के अच्छा रिजल्ट नहीं देता, ठीक है। तो अरुणाग अरुणाग जी, मैंने आपको जैसे जितना हो सके मैंने अपनी तरफ से आपको गाइड करने की कोशिश करी है। यहाँ पे आपके तीन पत्थरों को मैंने गाइड किया है, अगर आप पोखराज पहन लेते हैं, गुरु के स्थान का मतलब अष्टम का मालिक है मानता हूँ मैं, लेकिन भाग्य स्थान में बैठा हुआ है और गुरु आपके लगन का मित्र है, तो अगर आप तीसरा पत्थर पहनना चाहते हैं तो गुरु का ही पहनिए। अगर इसके अलावा अगर दो पत्थर से आपको लगता है जी कि स्टोन से आपका काम हो जाए, हालांकि मेरा एडवाइजरी तो रह ये रहेगा जी कि सिर्फ दो पत्थर पहने, मंगल और सूर्य का पत्थर पहने, ये सफिशिएंट इनफ होगा। और जरकन उतार दीजिए अगर आप उतार आपका मन करता है तो, क्योंकि सूर्य और मंगल का ही पत्थर आपके लिए काफ़ी स्ट्रांग रहेगा। अब दूसरी बात कर लेते हैं, दूसरा जो लगन है वो पूजा जी का लगन है। पूजा जी की आयु तेईस साल की है और पूजा जी पूछना चाहती हैं जी कि उनको गवर्नमेंट जॉब कब मिलेगी और उनका शादी का, का कब होने के चांसेस हैं। पूजा जी, पहला सवाल गवर्नमेंट जॉब, ठीक है। देखिए जॉब का जो कारक है ये आपका भी लगन सूर्य का है, लियो है आपका लगन, और सूर्य आपके चौथे स्थान में बैठे हुए हैं और वो बुध के साथ बैठे हुए हैं, मंगल आपके छठे स्थान पे बैठे हुए हैं। और अगर आप देखें तो शुक्र जो यहाँ के जॉब के कारक हैं, शुक्र मुझे एक मिनट में बता देता हूँ आपको शुक्र कहाँ बैठे हुए हैं, ठीक है। शुक्र को रिलेटेड अगर मैं बात करूं तो शुक्र आपके तीसरे घर में बैठा हुआ है और तीसरे घर का शुक्र का ही खुद के घर पे शुक्र बैठे हुए हैं, जो कि अच्छा है। यहाँ पे कहीं ना कहीं शुक्र और मंगल की जो युति दिख, जो सिचुएशन दिख रहा है, क्योंकि हम मंगल से हम स्ट्रगल का देखते हैं जी कि मंगल कैसा है, कैसा होता है, तो उसमें हम देखते हैं जी कि मंगल करेज और मेहनत का कारक है। तो छठे घर में मंगल बैठा हुआ है और छठे घर का मंगल काफ़ी स्ट्रांग है, केतु के साथ बैठा हुआ है, लेकिन यहाँ मंगल स्ट्रांग होता है, उच्च का मंगल होकर बैठा हुआ है। तो अगर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड बात करें तो अगर आप अपने बर्थ प्लेस से दूर, क्योंकि अभी आपकी दशा गुरु की चल रही है और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिख रहा है जी कि जॉब का जो कारक था गुरु, यहाँ पे भाग्य का कारक जो था और मंगल जो भाग्य के कारक थे, कहीं ना कहीं ये टाइम पीरियड जाता हुआ दिख रहा है मेरे को। तो ये जो टाइम पीरियड जाता हुआ दिख रहा है 2025 तक का आपका समय है, क्योंकि इसके बाद शनि की महादशा लगेगी और शनि आपके नीच का बैठा हुआ है भाग्य स्थान पे। हालांकि भाग्य स्थान पे शनि नीच होके बैठे हुए तो कारक जरूर होंगे, काम जरूर अच्छा करेंगे, लेकिन उतना अच्छा रिजल्ट नहीं देंगे क्योंकि यहाँ पे शनि नीच है। लेकिन मंगल ऊंच के बैठे हुए हैं और छठे घर में बैठे हुए हैं, तो आप कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देखें, आपका भाग्य जरूर साथ देगा। तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने की कोशिश करिए। अभी तीन साल का समय, दो से तीन साल का समय है, मतलब पच्चीस तक का समय है, तो आप पकड़ लीजिए चौबीस और पच्चीस का समय है अभी आपका, एक डेढ़ साल अभी पड़ा हुआ है आपके पास। तो मैं कोशिश ये आपको एडवाइजरी ये दूंगा कि आप अपने बर्थ प्लेस से कहीं पे भी, कहीं पे भी दूर जैसे आप अगर delhi रहती हैं तो अगर आप मुंबई, महाराष्ट्र या आप कहीं कलकत्ता या चेन्नई में कहीं पे भी अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देके अगर आप जॉब लेना चाहती हैं तो आप ले सकती हैं। दूसरा, शुक्र आपके वर्किंग लॉर्ड है इस लगन में, तो कहीं ना कहीं शुक्र अगर वर्किंग लॉर्ड है यहाँ पे और तीसरे घर से सीधा मंगल, सूर्य, सॉरी माफ़ कीजिए, गुरु और शनि को दृष्टि दे रहे हैं और गुरु और शनि की दृष्टि पड़ी है, शनि की एक, शनि की जो दृष्टि पड़ी है नीच होकर शनि दृष्टि दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये स्ट्रगल जरूर दिखाता है। लेकिन आपका फील्ड अगर मैं बोलूँ तो कुछ क्रिएटिव फील्ड में अगर आप जॉब अप्लाई करती हैं, जैसे म्यूजिक, आर्ट वगैरह, या डिप्लोमेसी से रिलेटेड कोई आप फील्ड में, क्योंकि जिसमें चार्म, ब्यूटी का एक काम आए, तो अगर वैसी फील्ड में जहाँ से आपकी बातें सुनने के लिए या आपको देख के लोग शांत हो जाएं या आपकी बातें तरीके ऐसे हों जिसकी उसको देख के शांत हो जाए और ऑथोरेटिव भी हो, तो ऐसी फील्ड, क्योंकि सूर्य आपके दसवें घर को देख रहा है, काम के घर को देख रहा है, और मंगल यहाँ पे बैठा हुआ है छठे घर में, सूर्य चौथे घर में, उनके घर में बैठा हुआ है, तो ये स्ट्रॉन्ग पीरियड जरूर बनाता है। लेकिन जो टाइम पीरियड चल रहा है ना महादशा का, वो थोड़ा सा डिफरेंट कर रहा है आपको, वो कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेशन दे रहा है। तो कोशिश ये करिएगा देखिए इस टाइम पीरियड में जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आप पकड़ लें नौकरी तो अच्छा रहेगा, और जहाँ मिलते हैं वहाँ चले जाइए, सोचिएगा नहीं। एटलीस्ट एग्ज़ाम देते रहिए, जितने एग्ज़ाम आते हैं जो आपको लगता है आपकी क्राइटेरिया के हिसाब से सूटेबल है, अगर आप वो कर लेती हैं तो एक कम्पिटेटिव एग्ज़ाम में आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा। थोड़ा स्ट्रगल ज़रूर होगा क्योंकि राहु की दृष्टि पड़ती है, लेकिन बारहवें घर का राहु स्ट्रांग होता है, वर्क प्लेस के हिसाब से आपको बर्थ प्लेस से दूर जरूर फेंकेगा और अच्छी जगह फेंकने की कोशिश करेगा। तो बहरहाल ये रहा गवर्नमेंट जॉब के रिलेटेड। अगर आप कोई और भी फील्ड चूज़ करते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपने गवर्नमेंट का ही पूछा है तो मैंने सिर्फ गवर्नमेंट के रिगार्डिंग बोला है, किसी और फील्ड के रिगार्डिंग भी आप काम कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा ग्रोथ है। अब बात कर लेते हैं कि शादी कब होगी। देखिए आपकी कुंडली में शादी का जो टाइम पीरियड है वो भी निकलता हुआ चला निकलता हुआ दिख रहा है मेरे को, लेकिन यहाँ पे लॉन्ग टर्म में देखूँ तो हर हर पॉइंट ऑफ व्यू में मैंने देख लिया है, एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम पे मैंने देख लिया है। यहाँ पे शादी आपकी होगी तो सेटिस्फैक्ट्री, अगर आप लव मैरिज करती हैं तो अभी करना चाहती हैं तो कर लीजिए, लेकिन सेटिस्फैक्ट्री मैरिज नहीं होती है। तो यहाँ पे कुंडली में सेटिस्फैक्ट्री मैरिज नहीं है। अगर अब पॉइंट ये आते हैं कि अगर आप फिर भी शादी करना चाहती हैं तो आप कर सकती हैं। अब आपको उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा या क्या करना पड़ेगा ये आप अपने हिसाब से बेहतर समझेंगी। बाकी ये एडवाइजरी दूंगा जी कि चांसेस ज़्यादा ये हैं कि आपके बर्थ प्लेस से या आपके आपके अपने आपके कास्ट से हो सके तो हो सकता है कि दूर की शादी हो, क्योंकि अभी गुरु में राहु चल रहा है। राहु यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं मन भटकाएगा या कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में आपसे ऐसे लोगों से रिलेशनशिप डालेगा जो कि आपसे आपके लिए दूर हो। आपने मुझसे पूछा है जी कि बेस्ट टाइम क्या है? अब मैं आपको बेस्ट टाइम कैसे बताऊं कि अगर अभी राहु का समय चल रहा है गुरु के अंदर, अगर इसको कंपेयर करूं अगले वाले समय के हिसाब से तो शनि नीच के होके भाग्य स्थान पे चल रहे हैं। तो नीच के शनि अगर आपका कारक, आपके मैरिड हाउस का जो ओनर है, लगन का मालिक जो है वो शनि है, शनि नीच होके चल रहे हैं। अगर नीच होके शनि चल रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये कॉम्प्लिकेशन ज़रूर देंगे, शादी करा देंगे लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशन देंगे। तो अब मैं कैसे बोलूँ, उसके कंपैरिजन में तो अभी का समय ठीक है। हाँ, अगर मैं आपको ये बोलूँ जी कि अगर आप वेट करें, बेस्ट अगर आप समय फिर भी देखें अपने जीवन काल में, तो जब शनि में शुक्र का समय चलेगा, क्योंकि शुक्र तीसरे स्थान पर बैठे हैं और अगर पति के हिसाब से देखें तो भाग्य के मालिक होके भाग्य के स्थान पर बैठे हैं, तो उल्टा अगर देखें तो, तो यहाँ पर अगर आप वेट कर सकते हैं तो 2032 से 35 का समय बेस्ट टाइम होगा। हालांकि कोई भी बेस्ट टाइम यहाँ पे आपकी शादी के लिए मेरे को वैसा दिखता नहीं है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशन ज़रूर रहेंगी, उपाय कर सकती हैं आप, लेकिन इस कुंडली में शादी को लेके थोड़ा सा अनसेटिस्फैक्शन, डिससेटिस्फैक्शन है, तो ये आप समझ, अगर समझ के चलें तो आपके लिए आसानी होगी, अगर आप इस पर थोड़ा सा हल्का मन करके चलें तो आपके लिए आसानी होगी। तो ये मेरी रीडिंग थी। हालांकि हो सकता है जी कि मैं क्या ही बोलूँ जी कि मैं सही हूँ या गलत, हो सकता है जी कि मैं गलत भी हो सकता हूँ, आपकी ओपिनियन हो सकता है डिफरेंट हो, लेकिन आ, मेरी रीडिंग ये थी, तो आपको जैसा भी लगे, थैंक यू. अगली कुंडली जो है ईशा जी की है। ईशा जी की एज 22 प्लस है और इनके दो सवाल है कि करियर में ये कह रही हैं किसी जॉब के लिए वेट कर रही हैं और करियर कैसा रहेगा इनके इनके और अच्छा ठीक है, तो यही एक्चुअली इनका मेजर सवाल ये है जी कि करियर फ्यूचर कैसा ग्रोथ रहेगा नियर फ्यूचर में जॉब को रिलेटेड, और अगर ये किसी जॉब के लिए वेट कर रही हैं तो वो जॉब के लिए इनको वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ईशा जी सिंपल लॉजिक है, अगर कोई कंपनी आपको ऑफर देके बैठी हुई है और आपको हायर नहीं कर रही है तो वो डिले कर रही है, तो आपको वेट करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। आप अपनी ज़िंदगी छोड़ नहीं सकती, रोक नहीं सकती किसी एक चीज़ के लिए। अगर वो पॉलिसी ऐसी है जी कि आपको रोकना पड़ रहा है तो मैं कुछ नहीं, फिर मैं ये बोलूँगा जी कि फिर आपको वो कंपनी छोड़ देनी चाहिए। ये प्रैक्टिकल सेंस में मैं आपको बोल रहा हूँ। अब कुंडली के हिसाब से आपकी बात कर लेते हैं। कुंडली के हिसाब से अगर मैं बात कुंडली के हिसाब से बात की, जो मैं देख रहा हूँ उसमें ये बोल सकता हूँ, देखिए मंगल आपके छठे घर का मालिक और छठे घर पे बैठा हुआ है जो कि बहुत स्ट्रांग है। छठे घर के मालिक होकर मंगल छठे घर में बैठा है, भाग्येश का मालिक होकर शनि बारहवें घर में बैठा हुआ है, आय बारहवें घर का मालिक इनकम के घर पे बैठा हुआ है, मतलब वह एक्सपेंसेस ऑफ फॉरेन ट्रैवलिंग और फॉरेन सेटलमेंट का मालिक इनकम के घर पे बैठा हुआ है, जो कि बहुत ही बहुत ही स्ट्रांग है अगर आप बाहर का प्लानिंग कर रही हैं तो। मून जो फिक्स एसेट और फिक्स एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी और फिक्स एसेट या घर, गाड़ी, घर और पैसे फिक्स इनकम के बारे में बात करता है, वो बारहवें घर में बैठा हुआ है, शुक्र के घर में बैठा हुआ है और मून यहाँ पे उच्च का होके बैठा हुआ है, जितना मुझे दिख रहा है। हाँ, शुक्र के घर में मून बैठा है तो मून उच्च का होके बैठा हुआ है।
आप किसी भी नौक, आप एक तो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते रहिए, आपको किसी भी चीज़ के लिए रोकना नहीं चाहिए। अच्छा ठीक है, देखिए अभी आप जो ये डिस्टर्ब हो रही हैं ना, उसका रीज़न ये है जी कि आपका 4 अप्रैल से 2022 तो 4 अप्रैल से आपका ना राहु की महादशा लग गई है और यहाँ राहु ही आपका खेल खराब कर रहा है। राहु आपका दिमाग थोड़ा सा इधर उधर करने की कोशिश करेगा। मैं आपको एडवाइस दूंगा इस कुंडली में, और ये आपके 2040 तक रहेगा राहु, तो इस पीरियड पे आप अपने ऊपर जितना हो सके फोकस करिए। कोई भी गलत मीन से आप कोई भी काम मत करिए। आप अपनी लैंग्वेज और अपनी थिंकिंग को थोड़ा सा क्लीन प्रोसेस पे रखिए, क्योंकि राहु यहाँ पे आपको, आपकी कम्युनिकेशन थोड़ी हार्श हो सकती है और कहीं ना कहीं आपकी कम्युनिकेशन रूड हो सकती है और वो आपको कहीं ना कहीं ऑब्जेक्शनल प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो और आप बहुत ओवर स्मार्ट या ओवर एम्बिशियस नज़र आ सकती हैं इस टाइम पीरियड में, क्योंकि राहु आपके लगन में बैठा हुआ है। ये बात तो मैं आपको बोल बोल बोलना ही भूल गया कि राहु आपके लगन में चार प्लेनेट बैठे हुए हैं, सूर्य, मंगल, गुरु और राहु। यहाँ पे तीन प्लेनेट बहुत अच्छे हैं, क्योंकि ना ही गुरु का मंगल के सूर्य के साथ कोई प्रॉब्लम है और बुध के साथ भी गुरु चला लेते हैं, ऐसी नहीं है। हाँ, एनिमी मानते हैं एक दूसरे को, लेकिन मैं इतना एनिमी नहीं मानता यहाँ पे। हाँ, एक दूसरे को डिस्टेंस रख के चलेंगे, लेकिन गुरु यहाँ पे अच्छे बैठे हुए हैं, सप्तम और कर्म के भाव के मालिकों के लगन में बैठे हुए हैं। सूर्य भी यहाँ पे अच्छे बैठे हुए हैं, कर्मेश होके करेज होके लगन में बैठे हुए हैं, और बुध तो आपके लगन के मालिक ही हैं और बुध लगन में बैठे हुए हैं और कन्वीनियंस के मालिक। लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है कि राहु यहाँ पे बैठे हुए हैं और राहु जैसे ही आपके यहाँ लगन में बैठ चुके हैं, लगन में बैठते ही राहु यहाँ पे आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आपकी पर्सनैलिटी कहीं ना कहीं थोड़ी सी क्लेवर पर्सनैलिटी शो करती है और यही आपको ये जो अब, अब जो समय आया है यही आपको कॉम्प्लिकेशन कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर रहा है। मैं आपको एडवाइजरी ये दूंगा जी कि राहु के उपाय करिए, डॉग फिट करिए, कुत्तों को खाना खिलाइए और जितना हो सके राहु के और जो उपाय हैं शनि के उपाय करिए, सरसों का तेल डोनेट करिए अगर कर सकती हैं तो आपका भाग्य और राहु दोनों अच्छे रहेंगे। और शनि के उपाय जितने होते हैं, जैसे मंगलवार शनिवार को हनुमान चालीसा वगैरह पढ़िए और मंगल का उपाय भी इसमें हो जाएगा और जो मंगल के सिक्स हाउस में बैठे हुए नेगेटिव इफेक्ट्स हैं उससे आप बच जाएंगी। आप यहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देते रहिए, हो सकता है आपका स्ट्रगल थोड़ा बढ़ गया, बढ़ जाएगा, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। रीज़न बीइंग बाकी सारे प्लैनेट स्ट्रांग है। आपका बर्थ प्लेस से बाहर सेटलमेंट के चांसेस ज़्यादा अच्छे बनते हैं। आप ये फॉरेन, हालांकि मुझे फॉरेन ही दिखता है, अगर आप बर्थ प्लेस से दूर किसी फॉरेन स्टेट में अगर आप सेटल होना चाहती हैं तो आपके लिए बेहतर होगा। वहाँ पे आपका फिक्स एसेट भी बनेगा और आपकी इनकम भी बढ़ेगी और आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम देके भी आप वहाँ पे एक अच्छे पोस्ट पे जा सकती हैं, या यहाँ से कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देके आप अच्छे पोस्ट पे जा सकती हैं। अगर आप इंजीनियरिंग करके बैठी हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा आपके लिए साइन रहेगा, आप बिल्कुल इसमें ग्रोथ कर सकती हैं। लेकिन राहु का ये समय है, इस पीरियड में अपने आप को अगर प्योर रखेगी, प्योर मतलब ऐसा नहीं है जी कि मैं जो प्योर बिल्कुल नॉर्मल है, जो जो धार्मिक प्योर वाली बात कर रहा हूँ, बट अपनी अपनी जो इंस्टिंक्ट है उसमें आप थोड़ा सा जेन्युइनिटी रखेंगी तो आपके लिए बेहतर होगा। मैं आपको यहाँ पे कहीं से भी डिस्करेज करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ ईशा जी, बट जो ये एज है आपकी 22 प्लस है, आप फास्ट मूव करना चाहते हैं, आप फास्ट ग्रोथ करना चाहते हैं और राहु बस उसी चीज़ को डिले करके आपको परेशान करेगा और ऐसी चीज़ें करेगा ताकि आप कुछ टेढ़े काम करें या आप अपने जीवन में कुछ टेढ़ी रॉन्ग, मतलब रॉन्ग ना सही लेकिन कुछ अल्टर पाथ ले लें जो बाद में जाके आपको ही ये आपकी पर्सनालिटी को अफेक्ट करेगा। बाकी आपकी चॉइस है। आ, ये कुंडली अच्छी है, स्ट्रांग है, थोड़ा सा ये दशा जो है 2040 तक की जो दशा है ये जो अभी लगी है ये थोड़ी सी आपके लिए कॉम्प्लीट, बट अगर राहु अगर आप अच्छे तरीके से काम करते हो और मजबूरी में अगर आप कोई काम कर रही हैं कोई अल्टरनेटिव, तो मैं नहीं मानूंगा। हाँ उसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे लेकिन सीवियर नहीं होंगे। और मैं ये बोलता हूँ जी कि इस लगन में राहु अगर तीसरे घर में बैठ, तीसरे घर में अगर देखा जाए तो कालपुरुष की कुंडली में तीसरे घर में राहु अच्छे स्ट्रांग होते हैं, तीन नंबर पर राहु बहुत स्ट्रांग होते हैं और यहाँ पे तीन नंबर पे राहु बैठे हुए हैं तो ये ऐसा इतना बुरा रिजल्ट नहीं करेंगे, लेकिन आपको थोड़ा सा ध्यान रखिए, थोड़ा सा अल्टरनेटिव करके चलेगा, थोड़ा सा मतलब अल्टर करेगा, डिस्टर्ब करेगा माइंड को। तो आप कोशिश ये करिएगा देखिए फॉरेन रिलेटेड और कॉम्पिटिटिव एग्जाम पे ध्यान दीजिए। अगर ऐसी चीज़ों में अगर ध्यान देती हैं, जैसे फॉरेन रिलेटेड अगर कोई जॉब कर कोशिश कर रही हैं कहीं जॉब ढूंढने का, सेटलमेंट का, वो आप करते रहिए और किसी एक चीज़ पे स्टक मत होइए। हो सकता है आप एक ही चीज़ में लेके बैठी हुई हैं और आपसे दूसरी अपॉर्चुनिटी निकलती चली जा रही है, क्योंकि यहाँ पे आपकी अपॉर्चुनिटी बहुत अभी आपकी आपको यह राहु थोड़ा सा कंफ्यूज भी कर रहा है, तो उस कन्फ्यूजन से निकलना पड़ेगा आपको और आपको थोड़ा सा स्ट्रेट थिंकिंग लेके, मेडिटेशन करके या एक अच्छी एडवाइजरी लेके आप आगे बढ़िए और कोशिश करते रहिए। जॉब अपॉर्चुनिटी कहीं और से भी आती है या दूसरी कहीं पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम से, मैं बार बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपका स्ट्रॉन्ग है और फॉरेन सेटलमेंट भी आपका स्ट्रॉन्ग है, तो इसको ज़रूर फोकस करके काम करेगा। तो ये मेरी तीन मल्टीपल रीडिंग थी। आप लोगों को पसंद आए तो ज़रूर वीडियो लाइक और शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और अगर आपके अगर आप प्रमोट कर सकते हैं तो मेरे चैनल को प्रमोट करके मेरे प्लीज़ सब्सक्राइब उनको उनसे भी सब्सक्राइब करवाइए। और अगर आपको पर्सनल रीडिंग भी करवानी है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरे इसी नंबर पर डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर आप कॉल करके पर्सनल रीडिंग करवा सकते हैं। नॉमिनल चार्जेस होते हैं, अगर आप वो पे करते हैं तो आपकी रीडिंग इंस्टेंट हो जाती है। धन्यवाद।